हेलो फ्रेंड्स दोस्तों आज मैं आपके लिए साइंस का स्लेवर्स लाई हूँ बैसे तो आप लोगों ने स्लेवर्स बुक में देखा ही होगा एम शूर लेकिन मैं आपको बताऊंगी हमें किस टॉपिक में क्या चीज पढ़नी है तो इससे क्या होगा आपको पता लग जा बाते हैं कि इस पार्ट को पहले कवर कर देंगे तो हम उस पार्ट को पहले कवर कर देंगे अब हम बात करते हैं हमारा जो फर्स पॉइंट हो क्या है बोजन जिसमें हम खाने के बारे में पढ़ेंगे इसमें तीन पार्स में पढ़ना है इसको बोजन के स्रोथ मतला हमें कह और भूजन मिलता है इसमें पौदों की बात करेंगे, इसके जड़, दनए, उसके फूल, फल इन चीजों की हम बात करेंगे, कहां से चीज़ प्राप्त होती है अब हम बात करते हैं भोजन के घटक की सब आप सभी लोग जानते होंगे विटामिन्स होते हैं प्रोटीन्स होते हैं फैट होता है तो इन यह भोजन के घटक है इनमें इन चीजों को कवर करेंगे आब हम बात करते हैं सुद्ध भोजन की, शुद्ध भोजन में किया था जिए है कि हम फूड की cleaning की तरीक से करते हैं अब चलिए, अब हम बात कर लेते हैं किसकी सामग्री की सामग्री में हम पढ़ेंगे रेसे, कमपास इन चीजों के बारे में अब है जीत जन्तू की दुनिया इसमें हम पढ़ेंगे living things, non living things के बारे में और फिर बात आती है सजल बस्तुमें सचल वस्तिवह में हम क्या पढ़ेंगे इसमें हम पढ़ेंगे यह भी बहुत आधे इसमें पढ़ेंगे लंबाई के बारे में, किलो-मीटर्श के बारे में, गती के बारे में वह सब हमारा आ जाएगा लोग का विचार। अब हम बात करते हैं विद्धो धारा एब परिपत की बहुत दच्चों को इस चीज में बहुत प्रॉब्लम रहती है लेकिन मैं आपको यह चीज बहुत अच्छे से बताऊंगी कि आपको लाइफ में कभी इस चीज में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आप साइन से बिल्कुल दरना ही बूँ जाएंगे विद्धो धारा में हम बात करेंगे करेंट की यह हमारे जो घर में करेंट आती है AC AC करेंट होती है DC करेंट होती है किस तरीके से वो एक पात को फॉल्लू करती है इस तरीके के कॉश्चन साथ है अब बात करते हैं चुम्बक कत्यों की आप सबने अब प्राकरतिक पद्धिती में हम कुछ नचरॉल चीजिवों को जानेंगे ऐसे प्राकरतिक संसादर में हम इनकी जानेगे हमें कहां से क्या चीज मिल रही है तो यह पूरा रहा आपका साइंस आप आपको जिस भी टॉपिक में ज्यादा डाव हो ऊप्लीज हमें कमेंड क सारे चीज बताऊंगी ही लेकिन अगर आप हमें बता देंगे तो वह ज्यादा इसली होगा आपके लिए भी और हमारे लिए भी वैसे तो पछे पहले बैसे जूनियर में आता है तो मैं आपको एक्जाम से पहले सब चीज़े बताऊंगी तो थैंक यू फ्रेंड्स हमारे साथ जुड़े रहें प्लीज और अभी तगा आपने हमें जितना सपोर्ट दिया उसके लिए थैंक यू आप उमें जिस चीज के बारे में कमेंट कर रहे हम आपको स्वीडियो प्रोबाइड कर रहे हैं मेरे पास आया था एक स्टूड़ेंट का कि हमें चेमिस्टरी बताइए तो यह मैंने आपको भूला साइंस का स्लेबर से दी अब आप मुझे बताइए कि इसमें किस चीज में राप्लम है तो मैं आपको उसी का विल्डियो प्रोबाइट कर दूंगी हमाई चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और हां सब्सक्राइब करके प्लीज बैल आइकन जरूर प्रेस करें जो कि सब्सक्राइब के पास नहीं दिया हुआ है उसको दबाएए जैसे कि हम जो भी वीडियो डालते हैं वह आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप उनको पढ़ सकें अपनी तयारी अची कर सकें हम यही चाप्टा हैं कि आप हुमारे वीडियो के जूंका अ आपसे हुआप पर कुछ भी Sect बने रहे हैं तेंक यू